C.A. Foundation Principles and Practices of Accounts उसमें हम लोग क्या देख रहे हैं? ध्यान देना बेटा सभी ने अच्छा सभी को clear दिख रहा है एक सेकेंड, एक सेकेंड, हाँ चाँ C.A. Foundation Principles and Practices of Accounts जिसमें हमने अभी थोड़ी देर पहले Journal Entries लिखी थी जिसमें हमने अभी थोड़ी देर पहले Journal Entries लिखी थी बेटा और Journal Entries लिखने के बाद हमने Posting स्टार्ट किया था Journal Entries लिखने के बाद हमने Posting स्टार्ट कर दिया था, ठीक है? मैं फोन ऐसा रख रहा हूँ Sir, loud नहीं हो रहा है बेटा, आवाज बढ़ा दे एक बार आवाज बढ़ा दे बेटा, मेरे CA Foundation के सारे लिक्चर यहीं मिलेंगे, विडियो गेमिंग सबरना खान, loud नहीं हो रहा है आवाज बढ़ा दो बेटा, एक बार हलो, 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 हलो अभी आवाज क्लियर है हलो, हलो ओल क्लियर, चलो, ठीक है ओके, दो-दो जगा दिख रहा हूँ हमे चलो, ठीक है, ओल क्लियर चलो, लो बेटा में स्टार्ट कर रहो भी लो, चलो, ध्यान देना CA Foundation Principle and Practices of Accounts लास्ट लेक्चर में हमने क्या-क्या रिवाइस किया था, हैना, आपको अगर याद आ रहोगा, तो ये Entries हमने पास कर दी थी, मैं Posting स्टार्ट कर रहा था, Yes or No, Posting स्टार्ट कर रहा था, वैशाली भोसले बोल रही है, Sir, Not Now, No Lagging, ठीक है, Lagging तो वैसे भी नहीं है, बटा अभी, और एकदम तुरंट के तुरंट है, तुरंट के तुरंट है सारी चीज़े, So, Posting में स्टार्ट कर रहा था, Posting में हम लोग क्या करते है, Journal Entries में जो भी हमने Transactions Record किये, Journal Entries Book में जो भी Transactions Record किये, वो सारे Transactions, प्लीज ज्यान देना, उन सारे Transactions को हम लोग respective accounts में transfer कर देते, राम के Transaction, राम अकाउंट में, शाम के Transaction, शाम अकाउंट में, सका राम के Transaction, सका राम अकाउंट में, तुका राम के Transaction, तुका राम अकाउंट में, yes or no? So, इस Process को कहते है, Posting, Basically Classification, yes or no? Video Gaming, बिटा, आप जो बीच में पूछ रहे हो, कि कहां मिलेंगे Lectures, सब Only Lectures के App पे, ये देखो, ये Only Lectures लिखा हुआ, इसका App डाउनलोड कर लो, सब कुछ उस पे मिल जाएगा, yes or no? चल, अभी ध्यान देना, अच्छे से, Posting की जो मैं बाते कर रहो, प्लीज ध्यान दे, बिटा, मुन्ना, ध्यान देना, अब क्या हो रहा है यहाँ पे, ये राम का Transaction, राम अकाउंट में पोस्ट कर दूगा, ध्यान दो जर आच्छे से ध्यान देना, ये मैंने जर्नल एंट्रीज लिख दिये, बिटा, प्लीज, अब अपने आपको थोड़ा सा पेशेंस रखो, शान्त करो थोड़ा सा, और ध्यान दो बिटा, बोर्ड पे, ये जर्नल एंट्रीज हमने पास कर दी, रेकॉर्डिंग कर दिया, राम को उधारी में माल बेचा, राम टू सेल, रहीम भाई को उधारी माल बेचा, राम टू सेल, उसके बाद हम में पोस्टिंग कर रहा हूँ, अब में क्या कर रहा हूँ, पोस्टिंग कर रहा हूँ, अब अच्छे से ध्यान देना, पोस्टिंग मतलब क्या, ये राम का ट्रैंजेक्शन, ध्यान देना राम के राम अकाउंट डेबिट लिखा है राम अकाउंट डेबिट लिखा है तो राम के डेबिट में जाओ राम अकाउंट के डेबिट में जाओ और लिख दो टू सेल उसके बाद लिखा है सेल अकाउंट क्रेडिट तो सेल के क्रेडिट में जाओ और लिख दो बाई राम debit में credit, credit में debit, थोड़ी दरे फ़ल देखा था, yes or no, उसके बाद, रहीम के debit में जाके लिएक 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 लि पूरंद के तुरंद नो रागिंग तुरं पूरंद के तुरंद आपने ड़ाउट पूछन है पिता अंतकी स्टुडंट एक वडाउट यह हमने क्या है नंद आप पो इसले वरकूल पोस्तिंग अब अच्छे से ध्यान देना ध्यान देना अब राम के डेबइट side की total है hundred और credit side की total है zero तो hundred और zero में जादा क्या है hundred जो जादा है वो दोनों side में लिख दो और इधर balance किता आ रहा है इधर balance आ रहा है इधर balance आ रहा है बिटा प्लीज ध्यान देना इधर balance आ रहा है आपका hundred का इधर balance आ रहा है आपका Balancing Figure से By Balanced carried down, carried down मतलब is spread के ending का balance 100 है, इसको अगले spread में लेके जाना है, इस spread के ending का balance 100 है, इसको अगले spread में लेके जाना है, इसको बोलते है balance carried down, यहाँ पर sale का balance कितना है बेटा? 100 और 200, 300 इधर 0, तो 300 लिख दिया balancing figure, इधर 300 था इधर 0 था, balancing figure इधर आ गया 300 इधर balancing figure निकालो आपर इधर 200 इधर 0 तो balancing figure जिधर balance कम पढ़ रहा है उधर लिख देने का इसको बोलते balancing figure निकालना by balance यहाँ पे to balance लिख लिया मैंने yes or no यह simple मैंने एकदम example लिया posting का sir, posting करते क्यों है ध्यान देना बटा ध्यान देना अच्छे से, posting क्यों करते क्योंकि यह जो journal entry book है journal entry book में आपने सारे transaction record किये date, particulars, leisure folio, debit amount और credit amount अब यहाँ पे क्या हो गया, mixture हो गया यहाँ पे owner ने business start किया capital का transaction भी यहीं पे owner ने माल खरीदा purchase का transaction भी यहीं पे owner ने माल बेचा, sale का भी यहीं पे यहाँ पे owner ने machine खरीदा machine का भी यहीं पे owner ने यहाँ पे salary पे किया सब यहीं पे, सब mixture है बटा अब हम लोग posting क्यों करते अब बताओ मुझे अच्छानक अगर साल के आखरी में जरुवत आन पड़ी कि मुझे purchase related हिसाब बताओ साल भर का तो अब journal entry book में खिचड़ी में धून्टे बैटेंगे क्या purchase कहां कहां है इसलिए journal entry book यह सबसे पहला का maintain करना होता है और हम लोग क्या करते है तुरं के तुरं क्या बना लेते है बटा laser capital के transaction capital account में purchase के transaction अगर किसी ने पुछा मुझे machines related information बता अब information अगर निकालना है information अगर निकालना है तो मुझे journal entry देखने की जरूत नहीं machine की information चाहिए चल भईया machine का laser open करके देख ले उसमें क्या क्या है salary की information चाहिए इस इप salary का laser देखेंगे yes or no तो क्या हो रहा है sir आपने phone का mic बन करो ना phone का mic बन कर दो एक second एक बच्चा बोल रहा है sir phone का mic बन कर दो आवाज आएगा कि फिर आप लोगों को check करो बेटा आवाज आ रहा है क्या hello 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 आवाज आ रहा है बेटा सभी को बताओ hello hello आवाज आ रहा है आवाज नहीं आ रही ओके इसी लिए मुझे फोन का माइक आउन करना पड़ेगा समझे क्या आप हाँ बोल पिटा अथरव अभी आवाज आ रहे है पिटा सभी को अभी आवाज आ रहे है पिटा सभी को क्लियर आवाज आ रहे है एक दम डन ओके अभी क्लियर आवाज है ओल सेट डन आवाज आ रहे है सभी को चलो ठीक है चलो आजओ आजओ बिटा तो हम लोग क्या करते थे जर्नल इंट्रीज में ए बिटा प्लीज ध्यान दे नहीं दर मुनना ध्यान दे बिटा जर्नल इंट्रीज में सारे ट्रैंजेक्शन से एक साथ लिख लिए मैं क्या कर रहा हूँ जर्नल entries के सारे transactions को classify कर रहा हूं respective transaction respective account में respective transaction respective account में टॉं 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 यस और नू तो इस process को कहते है posting इसलिए recording के बाद अगला काम है posting पोस्टिंग कहां करते हैं laser book laser book मनझे खाता वही खाता वही में सारे खाते होते हैं account खाते हैं वही में क्या होते account yes और no यहां तक बात समझ आई कि आप सभी को any student any kind of doubt यह लिखा नई तो भी चलेगा यह नई लिखा तो भी चलेगा लेकिन यह समझ में आया सभी को clear चल थोड़ा सा आगे बढ़ रहो अच्छे से ध्यान देने आप सभी ने सो आप लोगों को यह तो समझ में आया कि यह है business बिजनेस में क्या हो रहे है transactions transactions को आप लोग क्या करते हो record recording के बाद आप लोग क्या करते हो posting और posting कहां करते हो laser book खाता वही जिसमें होते है account left side debit side right side credit side yes or no और posting के बाद आप क्या करते हो balancing balancing अभी आपने निकाला था ना balance carried down balance carried down ध्यान देना thank you thank you so अभी आपने balancing figure निकाला था बैटा सो मान लो debit side की total 100 है इदर की 80 तो balance इदर कम पढ़ रहे है 20 तो यहां लिख देंगे balancing figure 20 इस 20 का नाम क्या रहेगा इसका नाम ध्यान दे मुनना इसका नाम रहेगा debit balance क्योंकि debit side की total 100 थी credit side की थी 80 जो side की total जादा है balance को side का नाम दे दो जो side की total जादा है balance को वो side का नाम दे दो मान लो ऐसा होता credit side की total 100 इधर 80 तो balance इधर आता 20 और इसका नाम रहता ये credit side की total ज़ादा इधर की कम है debit की जो side की total ज़ादा है balance को वो side का नाम दे दो balance का नाम credit balance होता इस process को कहते है balancing ये balancing figure निकाल दिया ये हो गया balancing yes or no clear simple है laser book में transaction post करना बड़ा ही आसान है laser book में transaction post करना बड़ा ही आसान है बच्चे अब देखो ज़रा ध्यान देना अब आपका आज का homework क्या है सुनना ज़रा बटा आज का आपका homework क्या है मैं बताता हूँ ये सभी ने चेक करना है ये सभी ने homework करना है मैं चेक करूगा next lecture में ये जो हमने इसके पहले एक transaction लिखवा के दिया था आपको अगर याद आ रहा होगा तो एक हमने इसके पहले transaction लिया था हाँ दिख रहा है बटाए सभी को ये transaction सभी के पास लिखा हुआ है सेमी येस और नो ये transaction सभी के पास लिखा हुए सारे के सारे बारा के बारा transactions स्वरी पंद चौदा के चौदा ट्रैंजेक्शन येस ये सारे transactions की मुझे चाहिए journal entry वो मैंने अल्रेडी कर दिये मुझे सारे transaction की लेजर पोस्टिंग दितो सौरी जर्नल एंट्री नी लेजर पोस्टिंग जर्नल एंट्री नी लेजर पोस्टिंग येस और नो करते आएगी पक्की बात के बताओ करके करते आएगा या करके बता दू एनिबडी लेजर पोस्टिंग चाहिए मुझे पूरे के पूरे ट्रांजेक्शन का बोलो बिटा एजी है आ जाएगा क्या बोले बिटा वाइस क्लियर नहीं आ रही है अभी आ रहे बिटा सब बाकी बच्चों को भी क्लियर आ रही है क्या बाकी सारे बच्चों को वाइस क्लियर आ रहा है बिटा क्लियर है आवस्तो कौन बात करें बिटा क्लियर है ओके तो पेटा एक बार refresh करो जो बच्ची ने भी बोला है पेटा एक बार refresh करो चलो अच्छा देखो सब लोग म्यूट कर दो म्यूट करो और सब लोगों का आज का यह homework है अभी मस्पई की खाना वाना खाओ और सबसे पहले यह homework करके बता दो मुझे अभी क्या करना है मस्पई की खाना खाके सबसे पहले homework करना है मैं आपको 2-3 transaction करके बता तो प्लीज ध्यान देना मैं 2-3 करके बता रहो यह उसके बाद आप ट्राइ करो मैं चेक करूँगा और correction कुछ रहे तो मैं करके बताऊंगा आप सभी ने book maintain किया यह मैं सोच रहा हूँ क्या मैं गलत हूँ बेटा सर CA foundation का लेक्चर है ना हाँ बेटा CA foundation का लेक्चर है लेकिन CA foundation के लेक्चर में बेटा basic चल रहा है अभी basic खतम होने एक बाद chapter number 0 यह basic खतम होने एक बाद उसके बाद CA foundation का प्रॉपर पहला वाला topic स्टार्ट करूगा आपका जिस topic का नाम है depreciation basic खतम होने एक बाद में एक topic स्टार्ट करूगा उसका नाम रहेगा depreciation yes or no yes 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 नहीं पर एक दो मैं को करके बताने दो मैं एक दो करके बताऊंगा भी business started with rupees 10,000 cash furniture 5000, computer 10,000 इसका आपने entry तो कर दिया था cash account, debit, furniture account एक दो मैं करके बता देता हूँ उसके बाद फिर आप try करना भी एक दो मैं करके बता देता हूँ पिर बचे आप try करना ये देखो पहला वाला business में cash account debit हुआ entry हो थी entry को देखना है कौन-कौन से account दिख रहे है cash account, furniture account, computer account, capital account पहला काम entry में जो जो account दिख रहे है वो account ड्रॉ कर लो पहला वाला account में थोड़ा सा detail में ड्रॉ करके बता हूँगा आपने सब ऐसक ऐसी करना है बिटा debit side, credit side cash account cash account दिख रहे दिख रहे है सभी को cash account बरोबरे और सुनो, अभी अपना जो दिख रहे है न कल अपना जो platform रहेगा वो इससे भी ज़्यादा smooth रहेगा कल या परसो में अपना खुद का private platform स्टार्ट हो जाएगा तो वो इससे भी ज़्यादा smooth हो जाएगा बिटा अच्छे से ध्यान देने यह cash account और कौन सा अकॉंट बुला है furniture account furniture account ज्यान दे मुनना furniture account उसके बाद कौन सा अकॉंट बुला है computer account computer account thank you भाई computer account उसके बाद capital account right side credit side left side debit side right side credit side यह सके देना देखो मैं कैसे कर रहा हूँ cash के debit में जा और लिख दे credit का item to capital cash के debit में जा और credit का item लिखो to capital to capital to capital 10,000 उसके बाद furniture के debit में जा और लिख दे to capital 5000 furniture के debit में जा लिख दे to capital 5000 debit में credit credit में debit computer के debit में जा लिख दे to capital 10,000 का था ना computer computer के debit में जा के लिख दो to capital कितना आसान है रहे और उसके बाद capital के credit में जाओ और debit के item तो तीन तीन item है तीनों लिख दो capital के credit में by computer, by furniture, by cash capital के credit में by computer, by furniture, by cash तीनों भी लिख दो amount किता है 10 और 5, 15 और 10 और ये 10 total 25,000 हुआ है क्या capital के credit में देख लो credit total 25,000 आ गया मज़ा आये कि इसको बोलते पोस्टिंग करना debit का credit में, credit का debit में debit का credit में, credit का debit में ये बात समझ आई बेटा सभी को पक्की बात, done, चल ठीक है ऐसे ही आपने सारे transaction का पोस्टिंग करना है, जितने भी account दिख रहे है purchase account, कोई भी account repeat मत बनाना जैसे cash account आया दूसरे entry में cash अलरेडी बना लिया, फिर से बनने की जरूबत नहीं purchase account बना लेना जितने भी account दिख रहे सब बनाओ 15, 20, 25 जो भी है और posting करोगे, try करो next lecture में मैं सारे accounts की posting बताने वाला हूँ done पकी बात, homework आज करोगे आप thank you very much madam, स्रिया madam, कविता चिंकर madam, thank you very much, love you all, take care bye bye, stay home, stay safe और हाँ, next lecture में हम लोग हमारा खुद का जो only lectures जो app है न, उस app के उपर हम लोग live आने वाले है, वो इससे भी ज़ादा smooth रहेगा, ठीक है, वो इससे भी ज़ादा smooth रहेगा, बिटा, don't worry चलो, thank you आज क्या इसमें थोड़ा buffering हो रहा है, इसके लिए मैं यह ही रोक रहू only lecture skype, एक या दो दिन में शुरू हो जाएगा, वो इससे भी ज़ादा smooth रहेगा, बिटा,